श्री रामकृष्ण देव के उपदेश, वचनामृत, पृष्ठ क्रमांक 907 परिच्छेद 113 बलराम तथा गिरीश के मकान में, भक्तों के संग में। शुक्रवार, वैशाख शुक्ल दशमी 24 अप्रैल अठारह श्री रामकृष्ण आज कलकत्ता आए हुए हैं। मास्टर ने दिन के एक बजे के लगभग बलराम के बैठक खाने में जाकर देखा, श्री रामकृष्ण निद्रा में है। दो एक भक्त पास ही विश्राम कर रहे हैं। मास्टर एक पंखा लेकर धीरे धीरे हवा करने लगे। श्री रामकृष्ण की नींद छूटी, ढीली देह वे उठकर बैठ गए। मास्टर ने भूमिष्ठ हो उन्हें प्रणाम किया और उनकी पदधूली ली। श्री रामकृष्ण, मास्टर से सस्नेह, अच्छे हो, न जाने क्यों मेरे गले की गिल्टी फूल गई है। पिछली रात से दर्द होता है। क्यों जी, यह कैसे अच्छी हो? चिंतित होकर। आम की खट्टी तरकारी बनी थी और भी कई चीज़ें बनी थी। थोड़ी थोड़ी सी सब चीज़ें मैंने खाई। मास्टर से, तुम्हारी स्त्री कैसी है? उस दिन उसे देखा था, बहुत कमज़ोर है। कोई ठंडी चीज़ थोड़ी थोड़ी सी दिया करो। मास्टर, जी, कच्चा नारियल दिया करूँ। श्री रामकृष्ण, हाँ, मिश्री का शरबत पिलाना अच्छा है। मास्टर, मैं रविवार से घर चला गया। श्री रामकृष्ण, अच्छा किया, घर में रहने पर तुम्हें सुविधा है, बाप भी है, तुम्हें संसार का काम अधिक न देखना होगा। बातचीत करते हुए श्री रामकृष्ण का मुंह सूखने लगा। तब वे बालक की तरह मास्टर से पूछने लगे, मेरा मुंह सूख रहा है, क्या सभी का मुंह सूख रहा है? मास्टर, योगेंद्र बाबू, क्या आपका भी मुंह सूख रहा है? योगेंद्र, नहीं, इन्हें गर्मी लगी होगी। एड़ेदा के योगेंद्र श्री रामकृष्ण के एक अंतरंग त्यागी भक्त हैं। श्री रामकृष्ण शिथिल भाव से बैठे हुए हैं। भक्तों में कोई कोई हंस रहे हैं। श्री रामकृष्ण, मैं मानो दूध पिलाने के लिए बैठा हूं। सब हंसते हैं। अच्छा, मुंह सूख रहा है, मैं नाशपाती या जमरूल खाऊं? बाबूराम, हाँ वही ठीक है, मैं जमरूल ले आऊं? श्री रामकृष्ण, धूप में अब न जा। मास्टर पंखा झल रहे थे। श्री रामकृष्ण, तुम बड़ी देर से तो। मास्टर, जी मुझे कोई कष्ट नहीं हो रहा है। श्री रामकृष्ण सस्नेह, नहीं हो रहा है।
मास्टर पास ही के एक स्कूल में पढ़ाते हैं। वे एक बजे पढ़ाने से जरा देर के लिए अवसर लेकर आए हैं। अब स्कूल में फिर जाने के लिए उठे। श्री रामकृष्ण की पाद वंदना की। श्री रामकृष्ण मास्टर से, इस समय आओगे? एक भक्त, स्कूल की छुट्टी अभी नहीं हुई, ये बीच में ही चले आए थे। श्री रामकृष्ण हँसते हुए, जैसे गृहिणी सात आठ बच्चे पैदा कर चुकी, संसार में रात दिन काम करना पड़ता है, परंतु उसी समय के भीतर एक एक बार आकर पति की सेवा कर जाती है। सब हँसते हैं। चार बज जाने पर स्कूल की छुट्टी हो गई। बलराम बाबू के बाहर वाले कमरे में मास्टर ने आकर देखा, श्री रामकृष्ण प्रसन्नतापूर्वक बैठे हैं। समाचार पाकर भक्त मंडली धीरे धीरे एकत्रित हो रही है। छोटे नरेंद्र और राम आ गए हैं। नरेंद्र आए हैं। मास्टर ने प्रणाम कर आसन ग्रहण किया। कमरे के भीतर से बलराम ने थाली में मोहन भोग भेज दिया है, इसलिए कि श्री रामकृष्ण के गले में गिल्टी पड़ गई है, वे कड़ा भोजन न कर सकेंगे। श्री रामकृष्ण मोहन भोग देखकर नरेंद्र से, अरे माल आया है, माल माल, खा खा। सब हँसते हैं। दिन ढलने लगा। श्री रामकृष्ण गिरीश के घर जाएँगे, वहां आज उत्सव है। श्री रामकृष्ण बलराम के दो मंजिले के कमरे से उतर रहे हैं। साथ मास्टर है, पीछे और भी दो एक भक्त हैं। ड्योढ़ी के पास आकर उन्होंने एक उत्तर प्रदेश के भिक्षुक को गाते हुए देखा। राम नाम सुनकर श्री रामकृष्ण खड़े हो गए। देखते ही देखते मन अंतर्मुख होने लगा। इसी भाव में कुछ देर खड़े रहे। मास्टर ने कहा, इसका स्वर बड़ा अच्छा है। एक भक्त ने भिक्षुक को चार पैसे दिए। श्री रामकृष्ण बोसपाड़ा की गली में घुसे। हँसते हुए मास्टर से पूछा, क्यों जी, क्या कहता है? परमहंस फौज आ रही है। साले कहते क्या है? अवतार तथा सिद्ध पुरुष में भेद। श्री रामकृष्ण गिरीश के घर पधारे। गिरीश ने और भी बहुत से भक्तों को उस उत्सव में बुलाया था। बहुत से लोग आए थे। श्री रामकृष्ण जब आए तो सब लोगों ने उठकर उनका स्वागत किया। मुस्कुराते हुए उन्होंने अपना आसन ग्रहण किया।
भक्त लोग उनको घेर कर बैठ गए। गिरीश, महिमाचरण, राम, भवनाथ, बाबूराम, नरेंद्र, योगेन, छोटे नरेंद्र, चुनी, बलराम, मास्टर तथा अन्य भक्तगण श्री रामकृष्ण के साथ बलराम के ही मकान से आए थे। श्री रामकृष्ण महिम से। मैंने गिरीश से तुम्हारे बारे में बातचीत की थी। वह बहुत गहरा है, तुम सिर्फ़ घुटने तक हो। अच्छा देखे तो भला, जो मैंने कहा वह ठीक है या नहीं? मैं चाहता हूँ कि तुम दोनों में बहस हो, पर देखो, आपस में समझौता न कर लेना। सब हँसते हैं। गिरीश और महिमाचरण में वाद विवाद होने लगा। थोड़ी देर में राम ने कहा, अब काफ़ी हो गया, आइए, अब हम लोगों का कीर्तन हो। श्री रामकृष्ण, राम से, नहीं नहीं, इस वाद विवाद में बड़ा अर्थ है। ये लोग इंग्लिश मैन हैं। मैं सुनना चाहता हूँ कि ये क्या कहते हैं। महिमाचरण कहते थे कि साधना के द्वारा प्रत्येक व्यक्ति श्री कृष्ण हो सकता है, पर गिरीश कहते थे कि श्री कृष्ण ईश्वर के अवतार थे और कोई मनुष्य चाहे कितनी भी साधना करे, वह कभी अवतार नहीं हो सकता। महिम, तुम समझे मैं क्या कहता हूँ? मैं उदाहरण देकर तुम्हें समझाता हूँ। एक बेल का वृक्ष आम का वृक्ष बन सकता है, केवल यदि उसमें कुछ बाधाएँ हटा दी जाएँ, और वह योगाभ्यास द्वारा संभव है। गिरीश, तुम चाहे जो कुछ कहो, परंतु ऐसा न तो योग द्वारा हो सकता है और न किसी और ही तरह से। केवल भगवान श्री कृष्ण ही कृष्ण हो सकते हैं। यदि किसी व्यक्ति में किसी दूसरे व्यक्ति के समस्त भाव हैं, उदाहरणार्थ श्री राधा के, तो वह व्यक्ति श्री राधा के सिवाय और कोई हो ही नहीं सकता। वह स्वयं श्री राधा ही है। इसी प्रकार यदि किसी व्यक्ति में मैं श्री कृष्ण के समस्त भाव देखूँ, तो मैं यही निष्कर्ष निकालूँगा कि मैं साक्षात श्री कृष्ण ही को देख रहा हूँ। इसके बाद महिमाचरण बहस में कुछ ढीले पड़ गए और अंत में उन्हें गिरीश का ही मत मान लेना पड़ा। महिम, गिरीश से, हाँ, ईश्वर ने ज्ञान मार्ग बनाया है और भक्ति मार्ग भी। श्री रामकृष्ण की ओर संकेत करके, जैसा आप कहते हैं, भिन्न भिन्न पंथों से अंत में सब मनुष्य एक ही ध्येय को पहुँच जाते हैं। श्री रामकृष्ण महिम के प्रति, देखा तुमने, जो मैंने कहा था वही ठीक निकला। महिम, हाँ महाराज, जैसा आप कहते हैं, दोनों मार्ग ठीक हैं। श्री रामकृष्ण गिरीश की ओर संकेत करके, तुमने देखा नहीं इसका विश्वास कितना गहरा है। वह अपना जलपान करना भी भूल गया। यदि तुम उसका मत स्वीकार न करते तो कुत्ते की तरह वह तुम्हारा गला फाड़ डालता।
लेकिन खैर, हम लोगों को इस वाद विवाद में आनंद आ गया। तुम लोगों ने भी एक दूसरे को जान लिया है और मुझे भी कई बातें मालूम हो गई। कीर्तन आनंद में। इतने में गवैये लोग आ पहुँचे और वे लोग कमरे के बीच में बैठ गए। प्रमुख गवैया श्री रामकृष्ण की ओर देख रहा था कि वे उससे कीर्तन करने का संकेत करें। श्री रामकृष्ण ने उसे आज्ञा दे दी। राम, श्री रामकृष्ण से, कृपया उन्हें बता दीजिए कि वे क्या गावें। श्री रामकृष्ण, मैं क्या बताऊँ? कुछ सोचकर, अच्छा, उनसे कहो कि पूर्व राग श्री राधा कृष्ण मिलन गावें। गवैये ने गाना शुरू किया। मेरा गोरा गौरांग, मेरा सर्वस्व, जो मनुष्यों में रत्न है, श्री राधा का नाम उच्चारण करते ही रोने लगता है, जमीन पर लौटने लगता है। असीम प्रेम से युक्त हो पुनः पुनः उन्हीं का नाम जपता है। उसकी प्रेम पूर्ण आंखों से आंसुओं की धारा बह चलती है। वह जमीन पर फिर लौटने लगता है और उनका नाम उच्चारण करते करते बेहोश हो जाता है। उसे रोमांच हो जाता है। उसके मुंह से केवल एक ही शब्द निकलता है। वसु कहते हैं, गौरांग इतने व्याकुल क्यों हैं? कीर्तन जारी रहा। राधा कृष्ण से यमुना के किनारे कदम्ब के नीचे मिल चुकी है। उनकी सखियां अब उनकी मानसिक और शारीरिक अवस्था का वर्णन करती हैं। प्रत्येक क्षण कितने ही बार वे कमरे के भीतर और बाहर जाती हैं। कैसी बेचैन है, लंबी लंबी सांसें भरती हैं और वही एकटक कदम्ब की ओर दृष्टि लगी है। शंका उत्पन्न होती है, क्या वे अपने बड़े बूढ़ों के डर से भयभीत हैं अथवा उन्हें कोई विकार हो गया है? कैसी व्याकुल है वे। अपने वस्त्रों का भी ध्यान नहीं है। उनके आभूषण इधर उधर गिर गए हैं। शरीर कंपायमान हो रहा है और खेद तो यह है कि अभी वे इतनी अल्पवयस्क हैं। ये एक राजकुमारी रही हैं और किसी की पत्नी भी हैं। ऐसा क्या है जिसके लिए ये ललायित हैं? उनके मन में क्या है, हमें कुछ समझ नहीं आता। हमें तो इतना ही प्रतीत होता है कि वे चंद्रमा को पकड़ने के लिए हाथ बढ़ा रही हैं। चंडीदास कहते हैं, राधा कृष्ण के जाल में फंस गई हैं।
कीर्तन जारी है। राधा की सखियाँ उनसे कह रही हैं, ऐ सुकुमारी चंद्रवदनी राधा, हमें यह तो बताओ, तुम्हें कौन सी व्यथा है? तुम्हारा मन क्यों और कहाँ घूम रहा है? तुम ज़मीन क्यों कुरेद रही हो? हमें बताओ तो सही, तुम्हारा यह सुकुमार फूल सा मुखड़ा क्यों कुम्हला गया है? उसकी कांति क्यों फीकी पड़ गई है? उसमें सावलापन कैसे आ गया है? तुम्हारी लाल चुंदरी भी ज़मीन पर गिर पड़ी है। सखी राधा, देखो तो तुम्हारी आँखें रोते रोते लाल हो गई हैं। तुम्हारा कमल सा मुखड़ा कुम्हला गया है। बताओ तो सही, तुम्हें कौन सा दर्द है? और देखो तो हमारे हृदय भी तो दुख से विदीर्ण हुए जा रहे हैं। राधा अपनी सखियों से कहती है, मैं कृष्ण का मुखड़ा देखने के लिए छटपटा रही हूँ। गवैये ने फिर गाया, कृष्ण की बांसुरी सुनते ही राधा बावली हो गई थी। वे अपनी सखियों से कहती हैं, वह कौन जादूगर है जो उस कदम्ब कुंज में रहता है? उसकी बंसी की ध्वनि एकाएक मेरे कान में पड़ती है और रित तंत्री को झंकार देती है। मेरी आत्मा को मानो भेज जाती है। मेरा धर्म न जाने कहाँ भूल जाता है और मैं बावली हो जाती हूँ। इस व्यथित मन और तृषित आँखों से मुझे सांस भी तो लेते नहीं बनती। कैसा जादू है उसकी बांसुरी का, जिसकी ध्वनि मेरी आत्मा तक को हिला देती है। वह मेरी दृष्टि के बाहर है, इससे मेरा हृदय बैठा जाता है। मैं घर पर कैसे ठहर सकती हूँ? मेरी आत्मा उसके लिए छटपटा रही है। कितना दर्द होता है। उसकी एक झलक, बस एक झलक पाने के लिए मैं छटपटा रही हूँ। उद्धव कहते हैं, पर राधा, जानती हो, उसे एक बार देख लेने पर फिर तुम क्या जीवित रह सकती हो? गवैया गाता रहा। राधा का हृदय कृष्ण की एक झलक के लिए व्याकुल है। वे अपनी सखियों से कहती हैं, पहली बार मैंने उनकी बांसुरी की ध्वनि कदम्ब कुंज से आती हुई सुनी और दूसरे दिन राजगवैये ने भी आकर उसका संदेशा दिया। मेरी आत्मा तो मचल उठी। दूसरे दिन, ए मेरी प्यारी सखी, तुमने उनका दिव्य नाम हमारे सामने लिया। आह, कैसा मधुर, कैसा मीठा, कैसा सरस है वह पुण्य नाम कृष्ण।
कितने ही विद्वान लोगों ने भी मुझसे उनके अगणित गुणों का वर्णन किया। पर हाय, मैं क्या करूँ? मैं एक सीधी सादी बालिका हूँ और फिर घर में बड़े बूढ़े भी तो हैं। मैं क्या करूँ? उन मेरे प्राण सर्वस्व के लिए मेरा प्रेम बढ़ता जा रहा है। उनके बिना मैं एक क्षण भी कैसे रह सकती हूँ? लेकिन इतने समय के बाद क्या मुझे अब यही दिखेगा कि उनको बिना देखे ही मुझे मर जाना होगा? ये दुखियाँ अखियाँ अध खुली रह जाएँगी। ऐ सखी, कोई ऐसा उपाय तो बताओ जिससे मैं एक बार तो उन्हें देख लूँ, एक ही बार सही। श्री रामकृष्ण ने जैसे ही यह वाक्य सुना, आह, कैसा मधुर, कैसा मीठा, कैसा सरस है वह पुण्य नाम कृष्ण। वे अधिक बैठे नहीं रह सके, वे खड़े हो गए और बाह्य शून्य हो उन्हें गहरी समाधि लग गई। छोटे नरेंद्र उनकी दाहिनी ओर खड़े हो गए। श्री रामकृष्ण जब किंचित प्रकृतिस्थ हुए तो उन्होंने बड़े मधुर स्वर में श्री कृष्ण का नाम उच्चारण किया। उनकी आँखों से प्रेमाश्रु बहने लगे और वे फिर बैठ गए। गवैये का गाना जारी रहा। राधा की एक सखी विशाखा दौड़ कर जाती है और श्री कृष्ण का एक चित्र ले आती है और उसे राधा की आँखों के सामने कर देती है। राधा कहती है, मैं उन्हीं का चित्र देख रही हूँ जिन्हें मैंने जमुना के किनारे देखा था। तभी से मेरी यह दशा हो गई है। फिर वे कह रही हैं, मैं उन्हीं का चित्र देख रही हूँ जिन्हें मैंने कालिंदी के तट पर देखा था। जिनका नाम विशाखा ने लिया है वे वही हैं जिनका यह चित्र है। जिन्होंने बांसुरी बजाई थी वे ही मेरे प्राणों के प्यारे हैं। राजगवैये उनका गुणगान मुझसे कर चुके हैं। उन्होंने मेरे हृदय पर जादू कर दिया है। यह और कोई नहीं, वे ही हैं। यह कहते ही राधा बेहोश हो गई। थोड़ी देर बाद जब उनकी सखियाँ उन्हें होश में लाई तो उनके मुँह से यही निकला, सखियों, मुझे उन्हीं को दिखा दो जिनकी झलक मैंने अपनी आत्मा में देखी है। सखियों ने वादा किया, अच्छा, जरूर दिखा देंगी।
अब श्री रामकृष्ण, नरेंद्र तथा अन्य भक्तों के साथ बड़े ऊँचे स्वर में कीर्तन गान करने लगे। उन्होंने गाया, देखो, वे दोनों भाई आ गए हैं, जो हरि का नाम लेते लेते रोने लगते हैं। उन्होंने फिर कहा, और देखो, श्री गौरांग के प्रेम के कारण समस्त नदियाँ श्री गौरांग का निवास स्थान झूम रहा है। इतना कहकर फिर श्री रामकृष्ण समाधि मग्न हो गए। समाधि उतरने पर वे अपने आसन पर बैठ गए। एम की ओर देखकर उन्होंने कहा, मुझे स्मरण नहीं कि मैं पहले किस ओर मुँह करके बैठा था। फिर वे भक्तों से बातचीत करने लगे। श्री रामकृष्ण तथा नरेंद्र, हाजरा की कथा। नरेंद्र, श्री रामकृष्ण से। हाजरा अब भला आदमी हो गया है। श्री रामकृष्ण, तुम नहीं जानते कि लोग ऐसे भी होते हैं जिनके मुँह में तो राम नाम रहता है, पर बगल में छुरी होती है। नरेंद्र, महाराज, इस बात में मैं आपसे सहमत नहीं हूँ। मैंने स्वयं उससे उन बातों की जाँच की जिनके बारे में लोग शिकायत करते थे, पर उसने साफ़ इनकार किया। श्री रामकृष्ण, वह भक्ति में ज़रूर दृढ़ है, थोड़ा बहुत जप भी करता है, पर कभी कभी उसका व्यवहार विचित्र होता है। गाड़ी वाले का भाड़ा नहीं देता। नरेंद्र, महाराज, नहीं, ऐसी बात नहीं है। वह कहता था, उसने दे दिया है। श्री रामकृष्ण, उसके पास पैसा कहाँ से आया? नरेंद्र, रामलाल अथवा और किसी ने दिया होगा। श्री रामकृष्ण, क्या तुमने उससे सब बातें विस्तार पूर्वक पूछी थी? एक बार मैंने जगदम्बा से प्रार्थना की थी, माँ, यदि हाजरा ढोंगी है तो बड़ी कृपा होगी यदि तुम यहाँ से उसे हटा दो। उसके बाद मैंने हाजरा से कह भी दिया था कि मैंने तुम्हारे बारे में माँ से ऐसी प्रार्थना की है। थोड़े दिनों बाद वह फिर आया और मुझसे कहा, देखिए, मैं तो अब भी यहाँ बना हुआ हूँ। श्री रामकृष्ण तथा अन्य सब हंसे। पर शीघ्र ही कुछ दिनों बाद उसने यहाँ आना बंद कर दिया। हाजरा की बेचारी माँ ने मेरे पास रामलाल द्वारा कहलाया कि मैं हाजरा से कह दूँ कि वह कभी कभी जाकर अपनी बूढ़ी माँ को देख आया करे।
वह बेचारी करीब करीब अंधी ही थी और रोती रहती थी। मैंने हाजरा को तरह तरह से समझाया कि वहाँ जाकर देख आया करे। मैंने उससे कहा, देखो, तुम्हारी माँ वृद्धा है, कम से कम उसे एक बार जाकर तो देखाओ। पर मेरे कहने पर भी नहीं गया। अंत में वह बेचारी बुढ़िया रोते रोते मर गई। नरेंद्र, पर इस बार वह घर जाएगा। श्री रामकृष्ण हाँ हाँ मुझे मालूम है वह घर जाएगा। वह बड़ा दुष्ट है, धूर्त है, तुम उसे नहीं जानते। गोपाल कहता था कि हाजरा सिंती में कुछ दिन रहा था। लोग उसके लिए घी लाते थे, चावल लाते थे और भी तरह तरह की खाद्य सामग्री उसे लाकर देते थे। पर उसकी उद्दंडता तो देखो कि वह उन लोगों से कह देता था, मैं ऐसा मोटा चावल नहीं खा सकता, मुझे ऐसा खराब घी नहीं चाहिए। भाटपारा का ईशान भी उसके साथ गया था। उसने ईशान से कहा, शौच के लिए पानी ले आओ। इससे वहाँ के अन्य ब्राह्मण उससे बहुत नाराज़ हो गए थे। नरेंद्र, मैंने उससे यह बात पूछी थी। वह कहता था, ईशान बाबू मेरे लिए खुद पानी लाए थे। और इतना ही नहीं, वह कहता था कि भाटपारा के बहुत से ब्राह्मण लोग भी उसे मान देते हैं और श्रद्धा करते हैं। श्री रामकृष्ण मुस्कुराते हुए, वह सब उसके जप और तपस्या का फल था। जानते हो, मनुष्य की शारीरिक बनावट भी उसके चरित्र पर अपना बहुत प्रभाव डालती है। नाटा कद और शरीर में इधर उधर गड्ढे या कुबड़ अच्छे लक्षण नहीं है। जिन लोगों के ऐसे लक्षण होते हैं, उन्हें आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त करने को बहुत समय लगता है। भवनाथ, खैर महाराज, जाने दीजिए इन बातों को। श्री रामकृष्ण, नहीं, मुझे गलत न समझना। नरेंद्र से, तुम कहते हो कि तुम्हें लोगों की पहचान है, इसीलिए यह सब तुम्हें बता रहा हूँ। जानते हो, हाजरा ऐसे लोगों को मैं किस दृष्टि से देखता हूँ? जिस प्रकार ईश्वर सत्पुरुषों के रूप में अवतार लेता है, उसी प्रकार वह धोखेबाज और दुष्टों के रूप में भी अवतीर्ण होता है। महिमाचरण से, क्यों, तुम्हारी क्या राय है? वैसे तो सभी ईश्वर हैं। महिम, हाँ महाराज, सभी ईश्वर हैं।
गोपी प्रेम, गिरीश श्री रामकृष्ण से। महाराज, एकांगी प्रेम क्या चीज़ है? श्री रामकृष्ण। इसका अर्थ है केवल एक ओर से प्रेम। उदाहरणार्थ, पानी बतख को ढूँढने नहीं जाता, वरन बतख ही पानी को चाहता है। प्रेम और भी कई प्रकार के होते हैं, जैसे साधारण, समंजस और समर्थ। पहला जो साधारण प्रेम है, उसमें प्रेमी केवल अपना ही सुख देखता है। वह इस बात की चिंता नहीं करता कि दूसरे व्यक्ति को भी उससे सुख अथवा दुख है या नहीं। इस प्रकार का प्रेम चंद्रावली का श्री कृष्ण के प्रति था। दूसरा प्रेम जो सामंजस्य रूप होता है, उसमें दोनों एक दूसरे के सुख के इच्छुक होते हैं। यह एक ऊँचे दर्जे का प्रेम है, परंतु तीसरा प्रेम सबसे उच्च है। इस समर्थ प्रेम में प्रेमी अपनी प्रेमिका से कहता है, तुम सुखी रहो, मुझे चाहे कुछ भी हो। राधा में यह प्रेम विद्यमान था। श्री कृष्ण के सुख में ही उन्हें सुख था। गोपियों ने भी यह उच्चावस्था प्राप्त की थी। जानते हो, गोपियाँ कौन थी? श्री रामचंद्र जी उस घने जंगल में घूमते थे, जिसमें सात हज़ार ऋषि रहते थे। वे सब श्री राम जी को देखने के लिए बड़े उत्सुक थे। उन्होंने उन सब पर एक दिव्य दृष्टि डाल दी। कुछ पुराणों का कथन है कि बाद में वे ही सब ऋषि वृंदावन में गोपियों के रूप में अवतीर्ण हुए। एक भक्त, महाराज, अंतरंग किसे कहते हैं? श्री रामकृष्ण। मैं एक उदाहरण देकर समझाता हूँ। एक सभा मंडप में भीतर भी खंभे होते हैं और बाहर भी। अंतरंग भीतर वाले खंभों के सदृश हैं, जो सदैव गुरु के समीप रहते हैं, वे अंतरंग कहलाते हैं। महिमा चरण से। ज्ञानी अपने लिए न तो ईश्वर का रूप चाहता है, न अवतार ही। श्री रामचंद्र जी जब वन में घूम रहे थे तो उन्होंने कुछ ऋषियों को देखा। ऋषियों ने बड़े स्नेह से उनका अपने आश्रम में स्वागत किया और कहा, प्रभु, आज तुम्हारे दर्शन प्राप्त करके हमारा जीवन कृतकृत्य हो गया। पर हम जानते हैं कि तुम दशरथ के पुत्र हो। भरद्वाज तथा अन्य ऋषि तुमको ईश्वरी अवतार कहते हैं, पर हमारा वह दृष्टिकोण नहीं है। हम तो निर्गुण, निराकार, सच्चिदानंद का ध्यान करते हैं। श्री राम यह सुनकर प्रसन्न हुए और मुस्कुरा दिए।
ओह, मुझे भी कैसी कैसी मानसिक परिस्थितियों में से होकर गुजरना पड़ा। मेरा मन कभी कभी निराकार परमेश्वर में लीन हो जाता था। कितने ही दिन मैंने इस अवस्था में बिताए। मैंने भक्ति और भक्त का भी त्याग कर दिया था। मैं जड़वत हो गया था। मुझे अपने सिर तक का ध्यान नहीं था। मैं मरणासन्न हो गया था। तब तो मैंने रामलाल की चाची को अपने पास रखने का सोचा था। मैंने अपने कमरे से सभी चित्रों को हटाने के लिए कह दिया। जब मुझे बाह्य ज्ञान प्राप्त हुआ और जब मेरा मन उस अवस्था से उतरकर साधारण अवस्था पर आ गया तो मुझे ऐसा अनुभव हुआ कि मानो एक डूबते हुए मनुष्य के समान मेरा दम घुट रहा हो। अंत में मैंने अपने मन में कहा, मैं तो लोगों का अपने पास रहना भी नहीं सह सकता हूँ, फिर मैं जीवित कैसे रहूँगा? तब मेरा मन एक बार फिर भक्ति और भक्त की ओर झुक गया। मैं लोगों से यही लगातार पूछता था कि मुझे क्या हो गया है। भोलानाथ ने मुझसे कहा, आपकी इस मानसिक स्थिति का वर्णन महाभारत में है। समाधि अवस्था से उतरने के बाद फिर भला मनुष्य कैसे रह सकता है? निश्चय ही उसे ईश्वर भक्ति की आवश्यकता होती है तथा ईश्वर भक्तों का संग, नहीं तो वह अपना मन किस बात में लगाएगा। महिमाचरण श्री रामकृष्ण से। महाराज, क्या कोई व्यक्ति समाधि की अवस्था से फिर साधारण सांसारिक अवस्था पर आ सकता है? श्री रामकृष्ण महिम से धीरे से, मैं तुम्हें एकांत में समझाऊँगा। केवल तुम ही इस योग्य हो कि तुमसे कहा जाए। कुंवर सिंह ने भी मुझसे यही प्रश्न किया था। तुम जानते हो कि जीव और ईश्वर में बड़ा अंतर है। उपासना तथा तपस्या द्वारा जीव अधिक से अधिक समाधि अवस्था प्राप्त कर सकता है, पर फिर वह उस अवस्था से वापस नहीं आ सकता। परंतु जो ईश्वर का अवतार होता है वह समाधि अवस्था से नीचे भी उतर सकता है। उदाहरणार्थ, जीव उसी प्रकार का है जैसे किसी राजा के यहाँ एक अफसर। वह राजा के सात मंजिला महल में अधिक से अधिक बाहर के दरबार तक जा सकता है, परंतु राजा के लड़के की पहुँच सातों मंजिलों तक होती है और वह बाहर भी जा सकता है।
यह बात हर एक आदमी कहता है कि समाधि की अवस्था से फिर कोई लौट नहीं सकता। अगर ऐसी बात है तो शंकर तथा रामानुज जैसे महात्माओं के बारे में तुम क्या कहोगे? उन्होंने विद्या का मैं रखा था। महिम हाँ यह बात सचमुच ठीक है। नहीं तो वे इतने बड़े ग्रंथ कैसे लिख सकते थे? श्री रामकृष्ण। और देखो, प्रहलाद, नारद तथा हनुमान जैसे ऋषियों के भी उदाहरण हैं। उन्होंने भी समाधि प्राप्त कर लेने के बाद भक्ति रखी थी। महिम हाँ महाराज, यह बात ठीक है। श्री रामकृष्ण, बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि वे दार्शनिक वाद विवाद में ही पड़े रहते हैं और अपने को बहुत बड़ा समझते हैं। शायद वे थोड़ा बहुत वेदांत भी जान लेते हैं, परंतु यदि किसी मनुष्य में सच्चा ज्ञान है तो उसमें अहंकार नहीं हो सकता। अर्थात समाधि अवस्था में यदि मनुष्य ईश्वर से एक रूप हो जाए तो उसमें अहंकार नहीं रह जाता। समाधि के बिना सच्चा ज्ञान असंभव है। समाधि में मनुष्य ईश्वर से एक हो जाता है, फिर उसमें अहंकार नहीं रह जाता। जानते हो यह किस प्रकार से होता है? देखो, जैसे दोपहर को सूरज बिल्कुल ठीक सिर पर होता है, उस समय यदि तुम अपने चारों ओर देखो तो तुम्हें अपनी परछाई नहीं दिखाई देगी। इसी प्रकार तुम में ज्ञान अथवा समाधि प्राप्त कर लेने के बाद अहंकार की परछाई नहीं रह जाती। परंतु यदि तुम किसी में सत्य ज्ञान प्राप्ति के बाद भी अहंकार का भास देखो तो समझ लो कि या तो यह विद्या का मैं है अथवा भक्ति का मैं अथवा दास मैं, वह अविद्या का मैं नहीं होता। फिर यह भी समझ लो कि ज्ञान और भक्ति दोनों समानांतर मार्ग हैं। इनमें से तुम किसी का भी अनुसरण करो, अंत में पहुंचोगे ईश्वर को ही। ज्ञानी ईश्वर को एक दृष्टि से देखता है और भक्त दूसरी दृष्टि से। ज्ञानी का ईश्वर तेजोमय होता है और भक्त का रसमय। भवनाथ श्री रामकृष्ण के पास ही बैठे ये सब बातें सुन रहे थे। भवनाथ श्री रामकृष्ण से, महाराज, क्या मैं एक प्रश्न पूछूं? चंडी को मैं ठीक से नहीं समझ सका। उसमें ऐसा लिखा है कि जगदम्बा सब जीवों का संहार करती है, इसका क्या अर्थ है? श्री रामकृष्ण, यह सब उनकी लीला है। यह विचार मेरे मन में भी आया करता था, पर बाद में मैं समझ गया कि यह सब माया है। उत्पत्ति और संहार ईश्वर की माया है।
गिरीश श्री रामकृष्ण तथा अन्य भक्तों को ऊपर छत पर ले गए, जहाँ भोजन परोसा गया। आकाश में अच्छी चांदनी छिटकी हुई थी। सब भक्त अपने अपने स्थान पर बैठ गए। उन सब के सामने श्री रामकृष्ण एक आसन पर बैठे। सब लोग बड़े प्रसन्न चित्त थे। श्री रामकृष्ण नरेंद्र को देखकर अत्यंत प्रसन्न हुए। वे उनके सामने की पंक्ति में बैठे। बीच बीच में श्री रामकृष्ण उनसे पूछते जाते थे, कहो क्या हाल है? आनंद से होने दो। श्री रामकृष्ण भोजन कर ही रहे थे कि बीच में से उठकर वे नरेंद्र के पास आए और अपनी थाली में से कुछ तरबूज का शरबत और दही लेकर उनको दिया और बड़े मधुर शब्दों में उनसे कहा, लो, यहाँ खा लो। इसके बाद वे फिर अपने आसन पर चले गए।